आप स्क्रीन पर देख सकते हो मेरा thumbnail thumbnail का जो साइज़ है है ना, वो दो एमबी से ज़्यादा है, two point nineteen M B है। तो इसका मतलब जो है ये आप जब मैं इसको क्लिक जब मैं इस thumbnail को क्लिक करता हूँ ऐड करने के लिए तो वो ऐड नहीं होता है, क्योंकि मेरा thumbnail ka size जो है वो दो एम बी से ज़्यादा है है ना। तो इसी को आज हम लोग सीखेंगे कि कैसे thumbnail के size ko kam करते हैं, है ना। अगर आपका thumbnail दो एम बी से ज़्यादा है तो उसको कम कम कैसे करते हैं, आज इसी के बारे में जानेंगे। तो आप पहले देख लीजिए, है ना, मेरा thumbnail ka size जो है टू पॉइंट नाइनटीन एम बी है, है ना। ये आपने देख लिया two point nine two point nineteen M B इसका साइज़ है। तो चलिए अब हम लोग इसको कम करते हैं, है ना। तो चलिए हम लोग इसको कम करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल की स्क्रीन पे जाते हैं, है ना। वहाँ पर जाने के बाद आप काइन मास्टर को खोलिए। काइन मास्टर को खोलने के बाद क्रिएट पे क्लिक कीजिए। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद आप क्रिएट न्यू पे क्लिक कीजिए, है ना। क्रिएट न्यू पे क्लिक करने के बाद आप जाइए एस्पेक्ट रेशियो में, है ना। एस्पेक्ट रेशियो में जाने के बाद आप जो है उसका सिक्सटीन बाई नाइन, है ना, ये वाला एस्पेक्ट रेशियो आप सिलेक्ट कीजिए। उसको सिलेक्ट करने के बाद आप मीडिया पे जाइए, है ना। मीडिया पे जाने के बाद आप फ़ोटो को सिलेक्ट कीजिए। फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद आप ऑल में क्लिक कीजिए, है ना। ऑल में क्लिक करने के बाद आपके सारे फ़ोटो आ जाएंगे, है ना। तो मैंने जो जो thumbnail बनाया था तो मैं उस thumbnail को सिलेक्ट करूँगा, है ना। ये वो ये रहा, ये thumbnail हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल, है ना। इसको मैंने क्लिक किया, उसके बाद ओके पे जाकर मैंने क्लिक कर दिया, तो ये मेरे लेयर पे आ गया है, है ना। अब यहाँ पर ये जो कैमरा वाला जो ऑप्शन दिख रहा है तो इस पर क्लिक करना है, है ना। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको कैप्चर एंड सेव में क्लिक करना है। तो कैप्चर एंड सेव में जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका पिक जो है आपके डाटा में जाकर सेव हो जाएगा। तो ये मैंने क्लिक कर दिया और ये जो पिक है मेरा डाटा में जाकर सेव हो गया। अब चलिए देखते हैं हम लोग पिक का साइज़ घटा है या नहीं घटा है। तो ये पहले वाला पिक है, है ना। तो ये पहले वाला पिक का साइज़ आप देख सकते हो टू पॉइंट नाइनटीन एम बी है, है ना। और ये जो मैंने काइन मास्टर से जो मैंने स्क्रीनशॉट लिया है वो इसका साइज़ आप देख सकते हो four hundred forty six K B में है सिर्फ। तो सोचिए कितना का अंतर हो गया है, है ना। वो पहले कहाँ टू पॉइंट नाइनटीन एम बी था और ये यहाँ पर अभी आपका four hundred forty six K B पे है। तो अब मैं जाता हूँ thumbnail को अपलोड करने के लिए, है ना। तो फिर से आप दिखा आपको दिखा देता हूँ, है ना। जो ये पहले पहले वाला पिक है जिसका साइज़ है आपका टू पॉइंट नाइनटीन एम बी, है ना। और ये वाला पिक जो है ये है आपका काइन मास्टर से मैंने लिया हुआ है pic four hundred forty six K B का ये इसका साइज़ है। तो इसको मैं जैसे ही क्लिक करूँगा मेरा thumbnail जो है वो अपलोड हो जाएगा। तो I hope guys आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, है ना। तो अगर अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, और अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबा लो ताकि आप इसी तरीके के नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन पा सको। तो चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।